प्रिय दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने कार्यक्रम hst jyotish में। दोस्तों पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि राहु का गोचर में जो राशि परिवर्तन हो रहा है वो 30 October 2023 से और 18 मई 2025 तक, यानी 18 महीने तक ये अब मीन राशि में रहेंगे। अभी तक ये मेष राशि में थे और अब ये मीन राशि में आ जाएंगे, यानी उल्टा आएंगे, क्योंकि राहु और केतु हमेशा बकरी चलते हैं, ये कभी मार्गी नहीं होते हैं, इसलिए ये हमेशा उल्टे चलते हैं, 4 से 3, 3 से 2, 2 से 1 ऐसे चलते हैं। तो ये राहु जो है अभी जो 30 October 2023 से जिन्हों, जिन्होंने अभी गोचर में राशि परिवर्तन किया है, ये 18 महीने के लिए यानी 18 मई 2025 तक अब मीन राशि में रहेंगे। साथ में इसके साथ जब राहु चेंज होते हैं तो केतु भी चेंज हो जाते हैं। तो केतु अब तुला राशि से कन्या राशि में आ गए हैं और ये भी 18 मई 2025 तक अब कन्या राशि में रहेंगे। राहु के बारे में हमने आपको कुछ जानकारी दी थी पिछले वीडियो में। आज हम बात करेंगे कि राहु का इन 18 महीने में इन चार राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, हम आज इस पर चर्चा करेंगे। आज हम बात करेंगे मेष, वृष, मिथुन और कर्क के लिए राहु के राशि परिवर्तन पर मेष राशि वालों के लिए क्या फर्क पड़ेगा या क्या फल होगा। तो सबसे पहली बात यह है कि मेष राशि वालों के लिए जो राहु गोचर में भ्रमण करेंगे वो ट्वेल्थ हाउस में करेंगे, यानी बारहवें भाव में करेंगे। तो बारहवें भाव का राहु आपको विदेश यात्रा करवा देगा, विदेश में सेटल करवा देगा। अगर आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनेस करते हैं तो उसमें भी आपको बहुत बेनिफिट होगा। राहु आपको जितना भी आप विदेश से, अगर आप विदेश सेटलमेंट होना चाहते हैं तो वो भी बहुत अच्छा, आ, आपका समय आने वाला है, क्योंकि राहु आपके ट्वेल्थ हाउस में आ रहा है गोचर में। वहां से वो जो अपनी पांचवी दृष्टि है वो डालेंगे, चौथे भाव पर डालेंगे, तो चौथे भाव के रिगार्डिंग भी वो बहुत अच्छा फल देंगे। लेकिन यहाँ पर वो माता को थोड़ा कष्ट करेंगे। जमीन के मामले में बहुत अच्छा फल देंगे आपको। अगर आप प्रॉपर्टी के काम में हैं तो आपको प्रॉपर्टी में निवेश करना चाहिए, प्रॉपर्टी का खरीद फरोख्त करना चाहिए, जमीन जायदाद का जो भी काम होता है उसके लिए आपके लिए बढ़िया रहेगा।
नई गाड़ी आप ले सकते हो, नया वाहन ले सकते हो, तो उसमें भी आपको बेनिफिट पर मिलेगा। राहु ट्वेल्थ हाउस से आपकी अपनी जो सप्तम दृष्टि है वो छठे भाव पर डालेंगे। तो छठे भाव पर जब राहु अपनी दृष्टि डालेंगे तो राहु रोग हंता ग्रह है, यानी रोग को निवारण करते हैं, शत्रु हंता है, शत्रु को अपने साथ टिकने ही नहीं देते हैं। तो रोग, ऋण, मुकदमा, अगर आपका कोई कोर्ट में केस चल रहा होगा तो उससे भी आपको राहत मिल जाएगी। उसके अलावा राहु ट्वेल्थ हाउस से जो अपनी नौवीं दृष्टि अष्टम भाव पर डालेंगे, अष्टम भाव ससुराल पक्ष का है, पाताल का है, पाताल का है और रिसर्च का, हायर रिसर्च का है। इन सब चीज़ों से आपको इम्प्रूवमेंट दिलाएंगे आपकी। हाँ, ये जरूर है सर, हो सकता है कि ससुराल पक्ष में आपकी थोड़ा बने कम, उससे थोड़ा बनने में थोड़ा दिक्कत आएगी, लेकिन हायर रिसर्च के लिए आपके लिए बहुत अच्छा हो जाएगा। उसके बाद बात करेंगे वृष राशि के लिए राहु का गोचर। वृष राशि वालों के लिए राहु का गोचर ग्यारहवें भाव में हो रहा है। ग्यारहवें भाव में जब भी राहु आते हैं तो बहुत अच्छा बेनिफिट करते हैं, आपके लाभ जरूर देते हैं। आप जो भी काम करते हो उसमें लाभ जरूर देते हैं। उसके अलावा ग्यारहवां राहु हमेशा बहुत अच्छा फल देता है, क्योंकि उसकी जो पांचवी दृष्टि होती है वो आपके मेहनत वाले घर पे होती है, यानी तीसरे घर पे होती है, छोटे भाई बहनों के घर में होती है। छोटे भाई बहनों से भी बहुत अच्छा आपका अंडरस्टैंडिंग होती है। भागदौड़ जरूर होती है, लेकिन आप अपने काम में बिल्कुल सक्सेस हो जाते हैं। उसके अलावा ग्यारहवें भाव से उनकी जो सप्तम दृष्टि होती है वो पांचवें भाव पर होती है। पेट स्टमक के लिए भी बहुत अच्छा होता है, लवलोवांश के लिए बहुत अच्छा होता है। संतान के लिए थोड़ा दिक्कत होती है, संतान के साथ थोड़ा बनती नहीं है, लेकिन संतान होने के चांस जरूर बनते हैं। उसके अलावा जो नौवीं दृष्टि होगी वो सप्तम भाव पर पड़ेगी, यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत करेगा, वो दाम्पत्य जीवन में जो है थोड़ा सा अनबन जैसी रहेगी। बाकी और दृष्टियों से, लाभ की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, बिजनेस की दृष्टि से ये वृष राशि वालों के लिए बहुत अच्छा है। उसके बाद बात करेंगे मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों के लिए राहु जो गोचर कर रहे हैं वो टेंथ हाउस में कर रहे हैं। टेंथ हाउस का राहु जॉब अगर अच्छा है और अच्छी राशि में है तो वो बहुत अच्छा जॉब में बहुत अच्छा आपको बढ़ा देता है, आपको सम्मान भी देता है, आपको उच्च पद पर पहुंचा। लेकिन अगर खराब होगा तो वो आपको नीचे भी गिरा देता है। यहां से राहु आपके कामकाज को बढ़ाएंगे और वो खुद बृहस्पति के घर में रहेंगे और बृहस्पति के घर में रहने से राहु थोड़ा आपको थोड़ा सा बेनिफिट जरूर देंगे। जॉब के संबंधित में, काम के संबंधित में, आप जो भी बिजनेस करते हो, नौकरी करते हो, उससे आपको बेनिफिट मिलेगा। यहाँ से वो चौथे स्थान पर जो अपनी दृष्टि डालेंगे, चौथे स्थान पर दृष्टि डालने से माता को तो कष्ट जरूर होगा, लेकिन लग्जरी लाइफ के लिए आपके बढ़िया हो जाएगा। भूमि भवन के लिए बहुत अच्छा होगा। हाँ, ये जरूर है कि नेटिव प्लेस में वो आपको रहने देगा, क्योंकि राहु के अंदर पृथकतावादी जो गुण होता है, हो सकता है कि वो आपको उठा करके विदेश में सेटल कर ले या अपने घर से अपने जो नेटिव प्लेस है उसका उसको वहाँ से इधर उधर कर दे, नौकरी में आपका ट्रांसफ़र करवा सकता है। उसके अलावा राहु की जो नवम दृष्टि आएगी, वो जो दृष्टि आएगी वो आएगी छठे भाव में, उसके रिगार्डिंग भी बहुत अच्छे आपको फल मिलेंगे। रोग, ऋण मुकदमा, कर्जा मुकदमा, इनसे सबसे आपको राहत मिलेगी। उसके बाद बात करेंगे कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों के लिए राहु का गोचर कैसा लगेगा? तो कर्क राशि से नौवें भाव में राहु गोचर करेंगे, नौवें भाव में राहु गोचर करेंगे। धर्म कर्म में आपकी थोड़ा रुचि कम होगी, पिता से आपकी थोड़ा सा कम बनेगी, लेकिन आप जो है भाग्य आपका उदय होगा। आप विदेश में जा सकते हो, विदेश यात्रा कर सकते हो, विदेश में आप नौकरी कर सकते हो, विदेश में आप सेटल हो सकते हो। वहाँ से जो वो पंचम दृष्टि आपकी लग्न में डालेगा, लग्न में भी आपकी पर्सनैलिटी को बोल्ड पर्सनैलिटी कर देगा, लेकिन यहाँ पर वो आपकी खुद की राशि में, कर्क राशि में रहेगा। तो जब वो कर्क में और सिंह राशि में, इन दो राशियों में रहता है तो थोड़ा सा दिक्कत करता है वो, क्योंकि यहाँ पर इस राशि पे आने पर राहु के साथ जब भी चंद्रमा आएगा या राहु के साथ जब भी सूर्य आएगा तो ये ग्रहण योग जैसा होता है, तो यहाँ पर थोड़ा वो अच्छा फल नहीं देता है। राहु अगर सप्तम भाव में जो दृष्टि डालेगा वो तीसरे भाव में दृष्टि डालेगा। तीसरे भाव में दृष्टि डाली हुई राहु की आपकी मेहनत को जरूर बढ़ा देगा, लेकिन आपका काम जो है जरूर करेगा, आपका तिकड़मबाज काम जरूर करेगा, मेहनत आपसे करवा गया। हाँ, अगर यहाँ पर अगर आपने मेहनत करने से थोड़ा सा भी वो कमी कमी की या आपने आलस्य की तो राहु आपको अच्छा फल नहीं देगा। वहाँ से राहु नवम भाव से उसकी जो नवम दृष्टि पंचम भाव पर आएगी, पंचम भाव के रिगार्डिंग वो थोड़ा अच्छा फल, संतान से थोड़ा मनमुटाव हो सकता है, संतान संबंधी थोड़ा प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन स्टमक से संबंधित थोड़ा प्रॉब्लम आपकी सॉल्व कर सकते हैं, कर सकता है। आज के एपिसोड में इतना ही। अगले एपिसोड में फिर एक नई जानकारी के साथ आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत प्रणाम।